Good morning everyone. तो आज हम अपना इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे, that is fast track special courts. सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि भारत में कोर्ट्स होने के बावजूद भी हमें फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी। आपने मूवीज़ में भी देखा होगा कि कोर्ट में जो केसेस होते हैं वो पेंडिंग रहते हैं, लोगों को इंसाफ नहीं मिलता, जो विक्टिम होता है उसे इंसाफ नहीं मिलता। तो इसलिए केसेस जो हैं उन्हें जल्दी से रिजॉल्व किया जाए, जल्दी से लोगों को इंसाफ दिया जाए, इसलिए फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स बनाए गए। लेकिन fast track special courts focus करता है सबसे ज़्यादा उन क्राइम्स के ऊपर जैसे कि रेप हो गया, सेक्सुअल ऑफेंसेस हो गए, चिल्ड्रन के खिलाफ अगर कोई ऑफेंस हुआ है तो ऐसे जो केसेस होते हैं उनकी सुनवाई की जाती है फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स के द्वारा। क्योंकि विक्टिम को इंसाफ नहीं मिलता तो कोशिश यही की जाती है कि इस तरह के जो हीनियस क्राइम होते हैं उन्हें जल्द से जल्द रिजॉल्व किया जा सके। तो हम डेफिनेशन पढ़ते हैं फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स की। इसके बहुत सारे चैलेंजेस हैं कि आज के टाइम में जो फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स है वो अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं क्योंकि जजेस की बहुत ज़्यादा कमी है, इतनी ज़्यादा ट्रेनिंग नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, वो सारी चीज़ें भी हम आगे जाके डिस्कस करेंगे। तो ये टॉपिक आपने अच्छे से समझना है क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन आ भी सकता है, प्री में भी आ सकता है, मेंस में भी आ सकता है, या फिर आप दूसरे जितने भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो सीडीएस का एग्जाम हो, एफकैट का एग्जाम हो, एसएससी का एग्जाम हो, कहीं ना कहीं एमसीक्यू बना के या स्टेटमेंट वाइज आपको ये क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं डेफिनेशन की। Fast track special courts in India are special courts created to speed up the legal process, कि जो भी लीगल प्रोसेस होता है, जो भी सुनवाई होती है, उसमें स्पीड अप किया जाए, यानी कि जल्द से जल्द केसेस सुने जाएं और लोगों को इंसाफ दिया जाए। For cases involving sexual offences, specifically rape and violations under the protection of children from the sexual offences act, जिसे हम शॉर्ट में पोस्को एक्ट के नाम से भी जानते हैं। 2018 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने criminal law amendment act pass किया था, जिसमें कि टफर पनिशमेंट की बात की गई थी, जिसमें कि डेथ पेनल्टी की भी बात की गई थी कि जो भी लोग रेप जैसे केसेस में पाए जाते हैं उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाएगी। So following this fast track special courts, तो इसी क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट जो आया था इसी के बेस पे फिर फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स भी बनाए गए, स्टैब्लिश किया गया उनको, ताकि जस्टिस जो है वो जल्दी से जल्दी विक्टिम को डिलीवर किया जा सके। अब हम बात करते हैं कि अभी क्या मतलब जो स्टेज है बनी हुई है फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स की इंडिया में। तो हम बात करते हैं इसमें 761 फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स जो है वो ऑपरेशनल है, ठीक है, और अभी तक 1,95,000 से भी ज़्यादा केसेस जो है वो सॉल्व किए गए हैं फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स के द्वारा। कहाँ काम कर रही हैं? 30 स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज में। आगे चलते हैं, अब हम बात करते हैं कि हमारे पास चैलेंजेस क्या-क्या है फास्ट ट्रैक कोर्ट्स को लेके। देखिए, inadequate infrastructure and low disposal rate, अभी भी वही हाल है कि जल्द से जल्द जो है वो हमें जो डिलीवर नहीं हो रहा है जस्टिस, यानी कि विक्टिम को इंसाफ नहीं मिल रहा है। इसके पीछे कारण ये भी हो सकता है कि इनएडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर, प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि नया इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाए, नई एस्टेब्लिशमेंट बनाई जाए जिसमें कि फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स जो हैं वो काम करे, तो वो अच्छे से काम नहीं कर पाते हैं। Special courts in India including the FTSCs Often face challenges similar to the regular courts because they are typically designated rather than being established with the new infrastructure. तो फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स जो होते हैं उनके पास कोई अपना खुद का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। दूसरी सबसे बड़ी बात, एब्सेंस ऑफ जजेस। जजेस नहीं है, ट्रेनिंग नहीं है। The absence of जजेस resulting from the vacant positions has a direct impact on the court's ability to the efficiently handle cases, जिसकी वजह से एफिशिएंटली केसेस को हैंडल नहीं किया जाता है जजेस के द्वारा, क्योंकि जजेस की बहुत ज़्यादा कमी है। तो ऐसे तो बहुत सारी स्कीम्स चलाई गई हैं लड़कियों की प्रोटेक्शन के लिए। तो सबसे ज़्यादा जो सेंट्रल गवर्नमेंट की इंपॉर्टेंट स्कीम है वो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। उसके बारे में हम बात कर लेते हैं, save the daughter and educate the daughter. So launch to address the declining child sex ratio, क्योंकि जो लड़कियों की जो संख्या थी वो बहुत तेज़ी से कम हो रही थी, इसलिए उनको बचाने के लिए हम ये स्कीम लेके आए थे। Promote the welfare of girls, this initiative aims to encourage the birth and education of girls, ताकि लोगों को एम्फेसाइज किया जाए कि वो लड़कियों को बढ़ाएं, उनको जन्म दें, उन्हें आगे बढ़ाएं, क्योंकि बहुत सारी लड़कियां ऐसी हैं जो बहुत आगे निकल गई हैं और उन्होंने बहुत नाम भी कमाया है, चाहे आप भारत की बात कर लीजिए, चाहे आप पूरी दुनिया की बात कर लीजिए। इसलिए सेंसिटाइज करना है दुनिया को, लोगों को कि बेटी को बचाओ और बेटी को पढ़ाओ। So it emphasises the importance of equal opportunities and protection for the girls. और ऐसी बहुत सारी स्कीम्स भी गवर्नमेंट लेके आई है, जैसे कि कई स्टेट्स में रिजर्वेशन दे दी गई है गर्ल्स को, तो बहुत सारी स्कीम्स ऐसी, उसको हम धीरे-धीरे डिस्कस करेंगे। तो आज हमारा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक था वो यही था फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स के बारे में, जो आज हमने पूरा किया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. Sorry, एक और पॉइंट बीच में बचता है। तो फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स को इम्प्रूव करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? सबसे पहले तो जो फ्रिक्वेंट एडजर्नमेंट्स होती हैं, फ्रिक्वेंट एडजर्नमेंट्स यानी कि हम क्या करते हैं कि डिले कर देते हैं केसेस को, तारीख पे तारीख हम देते रहते हैं, तो इससे क्या होता है कि जस्टिस नहीं मिल पाता है। तो इन सब चीज़ों को हमें थोड़ा सा कम करना है, एविडेंसेस को जल्दी से प्रोवाइड करवाना है और विक्टिम को जल्द से जल्द हमें जस्टिस देना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.